घूमना किसे पसंद नहीं होता, खासकर तब जब मौसम बहुत ही सुहाना और शानदार हो। मेरी ये कहानी एक छोटे से सफ़र की है। काफ़ी दिनों से घर में बैठे बैठे मुझे बोरियत सी महसूस हो रही थी। फिर मैंने सोचा कि क्यों ना कहीं घूम कर आया जाए। काफ़ी सोचने के बाद ख्याल आया कि क्यों ना दिल्ली ही चले, और काफ़ी दिनों से मैं दिल्ली गई भी नहीं थी। तो थोड़ा सोचा और फिर मैं निकल गई अपनी दिल्ली यात्रा पर। समय करीब सुबह के दस बजे थे और मैं घर से निकली मेट्रो स्टेशन के लिए। दिल्ली में कहीं घूमना हो तो सबसे अच्छा और आरामदायक ज़रिया है कि आप मेट्रो से यात्रा करें। तो मैं भी मेट्रो स्टेशन पहुँच गई और मेट्रो का इंतज़ार करने लगी। कुछ देर बाद मेट्रो आई और मैं छतरपुर मंदिर के लिए निकल गई। मैं करीब 12 बजे छतरपुर मंदिर पहुँची। छतरपुर मंदिर दिल्ली के बड़े और भव्य मंदिरों में से एक है। इसका वास्तविक नाम श्री आद्या कात्यायनी शक्तिपीठ मंदिर है। यह मंदिर देवी कात्यायनी को समर्पित है। पूरा छतरपुर मंदिर घूमने के बाद मैंने सोचा कि क्यों ना अब अपनी अगली डेस्टिनेशन के लिए निकला जाए। उसके बाद मैं लोटस टेंपल पहुँची। वैसे तो दिल्ली में कई ऐसे ऐतिहासिक स्थल हैं, लेकिन यह एक ऐसा स्मारक है जो अपनी खूबसूरती से लोगों को आश्चर्य में डाल देता है। लोटस टेंपल या कमल मंदिर एक बहाई उपासना स्थल है, जहाँ ना तो कोई मूर्ति है और ना ही कोई पूजा की जाती है। लोग यहाँ शांति और सुकून का अनुभव करने आते हैं। यह एक आधे खिले कमल की आकृति में संगमरमर की 27 पंखुड़ियों से बनाया गया एक स्मारक है। फिर लोटस टेंपल घूमते घूमते मुझे भूख लगी। फिर मैंने सोचा कि क्यों ना कहीं आसपास ही कोई अच्छा सा रेस्टोरेंट ढूंढा जाए और चला जाए। रेस्टोरेंट मुझे फिर मिला, नाम था लोपेरा। रेस्टोरेंट बहुत ही शानदार, आकर्षक और लग्जूरियस था। भूख इतनी ज़्यादा थी कि मैंने मेन्यू से काफ़ी कुछ ऑर्डर कर दिया। फिर टेस्टी टेस्टी खाना खाने के बाद मैं निकल पड़ी अपनी अगली डेस्टिनेशन के लिए। फिर मैं पहुँची अगली जगह जो थी इंडिया गेट। इंडिया गेट एक युद्ध स्मारक के रूप में जाना जाता है। यह एक 42 मीटर ऊँचा स्मारक है। यह स्मारक प्रथम विश्व युद्ध के दौरान शहीद हुए सैनिकों को समर्पित है। यह सफ़र मेरे लिए बहुत ही यादगार रहेगा। इस यादगार सफ़र की थकान भी काफ़ी याद रहेगी, जिसके बाद मैं मेट्रो से अपने घर आ गई और एक लंबी नींद लेकर अपनी थकान उतारी। वाकई क्या यादगार पल थे।